दोस्तों भाईयों सभी को मेरा सलाम और नमस्कार और सश्रीकाई दोस्तों काफी टाइम के बाद अभी एक वह फिल वीडियो बनाई है जो कि यह मैंने चार तबले और दो डग्गे बनाए हैं और इनकी खासियत डग्गों की तो मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी आपक कि यह 16 kg का दग्गा है और एक है 5 kg का और दोनु कॉपर में हैं तो मैं आपको बारी बारी से लिखाए हूं पहले वे तबलों के बारे में बता दूँ कि तबले देखो चार तबले हैं चालों के इससोर अलग अलग है यह यह अगया और इसी तरह से फिर इसके बाद यह और फिर उसके बाद में लास्ट में तो यह चार तबले हैं चारों तबलों के सुर अलग-अलग है यह तरह से तबला तरंग भी है और अपना एक अलग-अलग ढाद में लोग जो चाते हैं कि अच्छा तबला मिले और अलग-अलग सुरों में मिले उसी तरह से मैंने कोशिश्च किया है तो यह हमारे मलेशिया जा रहे है और यह जो कोलीव डाउट कोई जॉ 것이 जैए उसकी होती है जो उसकी गूँझ होती है वह जॉसे जानी- चाया कितना ही कुछ कर लो को कि हम लोगे बनाने वाले लोग हैं हमें आवाज की जरुवत दिया तरह से तरह से सौंड आता और लेकिन इस पर हम हमारे दुकान की प्रिंस मीजुकल के नाम से महौर है और इसी तरह से उस्ताज जी को भी हमने अपने साथ में काम में रखा है ताकि उनका भी योगदान हमें मिलता रहे यह देखें इसका इसकी जो वाइबनेशन है वह देखने लाइग है और यह वन सीट का है पूरा वन यह पांच किलो की है जी ठीक है अच्छी बात है यह दोनों रखता हूं और हमने इनके लिए एक दो सैट बनाए है जो कि यह इनके रिंग है यह देखें यह रिंग है इसी तरह से इसमें हमने बैक साइड में आपको कुशन दिखाना है यह कुशन जो है ना काफी वाले हैं यह देखिए जंपिंग लेते हैं यह इस्टुमेंट पर इस तरह से लगेंगे इस तरह से और दगगे पर यह इस तरह से लगेंगे यह देखिए इस तरह से लगेंगे लाइए वो दिखाईए और यह दो सैट है तो दो सैट में हमने यह दोनों सैट में यह लगा और इसी तरह से यह दो से इसके साथ में और एक और चीज खाश्यत बाथ है कि हमने इसके अंदर प्रास की या लिकिसे में दो फोड़ियां दिए है इन दोनों सेट के साथ में तो यह जो अट है यह फिश वाली एफिश वाली और यह 700 ग्राम की यह यह वी बनाए गए हैं यह देखने हैं आप इसकी लोग वगेरा लोग वगेरा देखिए बहुत कुप्सूरत तरीके से बनाए गए हैं और इसके अलावा अब यह फाइबर बॉक्स हैं के जो कि हम इन तबलों को रखेंगे यह दो तबले एक डगे का एक बॉक्स है तो यह दो डगे दो मैं उनको भीज रहा हूं और बस यह फाइनल हो चुका है काफी दिन से वह वेट कर रहे थे तो आज उनका यह फाइनल हुआ है तो बस इसी तरह से मैंने आपको यह दिखाना था असल में तबला अब हम बनाना जानते हैं बजाना नहीं जानते हैं फिर भी थोड़ा-थोड ठीके सर्थ इसी तरह से इस तबले को देखिए आप यह साउंड है और इसी तरह से यह तबला है यह देखिए आप यानि कि सारे ही तबलों के सुर अलग अलग हैं यह और यह पहले काले में हैं क्योंकि अलग-अलग सुरों में बनाके दिये हैं तो बस यही मुझे दिखाना था और इसको मैं थोड़ा सा रख के भी दिखाऊँगा कि तोड़ा सा आप इसको देख लीजिए कि दबले की जोड़ी कैसे सैट होगी और किस तरह से लगेंगे हासों से मैं कुल्दीब के लिए मैं चाहूंगा दिखाना तोड़ा सा यह देखिए तबला जैसे लाओ एक दगगा देना पिटा यह देखिए यह आ गया तो यह इस तरह से आप सेट बना सकते हैं यह पूरा सेट है इस तरह से टॉप देना इनके यह लगिए हैं कि तो आदे यह कंप्लीट सैट हो गया इसके अलाबह जो तब में हैं और फिर उसी तरह सब्सक्राइब लगा जाएंगे तो ही पूरा इत्ट सेट हो गया और यह बॉक्स में जाएंगे यह फाइबर की बॉक्स हैं और बहुत अच्छे और खुप्सूरत बॉगे बॉक्स है और अच्छी क्वाटी में बनाए टीके जी और बाकी का तो आपको मैंने सारा कुछ जैसे बनाए हैं मैंने आपको दिखाएं तो मैं चाहूंगा कि आप इसको देखने के बाद शेयर करें और सब्सक्राइब दें ताकि सबसे पहले तो आप शेयर जाधा करें क्योंकि यह चीजें जो है ना बहुत जरूरी है को कि पूरे हिंदुस्तान में बिदाउट सीट के बहुत कमी के साथ मिलेंगे ही नहीं पहले नंबर तो यह शायद अब यह हमारी तरफ से शुरू हुआ है और लोग इसको पसंद कर रहे हैं बहुत जाधा लोग मंगा रहे हैं इसको जोइंट वाले डग्ये नहीं ले रहे हैं तो बस यही मैं आपको दिखाना चाहरा था अ अच्छा इसके अंदर यह डोरी दी गई है यह आपको अपर साइड में रखनी है इस साइड में नहीं रखनी है यह पिलें जगा के लिए होता है जैसे यह पिलें नहीं है तोड़ा थोड़ा थोड़ा बजाता हूं लेकिन हमें हाथ में प्रॉब्लम इसकी वेसे लेकिन फिर भी थोड़ा सा बजा देता हूं बजे का नहीं थोड़ा से यह देखिए तो यह पांच किलो का डगगा है इस तरह से पूरा से इसका और यह देखिए यह लगा दिया लिए यह पांच किलो का डगगा है इस तरह से पूरा से यह दिख रहे हैं यह दिखिए तोस्तों और मेरे भाईयों बुज़र्गों मैं चाहता हूं कि आप लोगों के साथ में जोड़के कुछ और नई चीज़ें बनाता रहूं कुछ और अच्छे थबली बनाता रहूं आप ल करता हूं अपनी वीडियों यहीं खतम करता हूं और बस आप भी सभी लोगों से मेरी एक प्रेस्टेक जाद से जादा शेयर करें और सब्सक्राइब भी दें मुझे और मेरा जो क्या कहते हैं मेरी जो शौप है यह प्रिंस मिजुक के नाम से है प्रिंस मिजुकल केंद्र म मैं तिलक नगर नियुदिली में हूँ ठीक है और जादा से जादा मुझे शियर करें महरवानी आम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया मेरा फोन नंबर है 921-251625 ठीक है अच्छी बात है शब्बा खयत नमस्कार सच्छेकाल और सलाव